दोस्तों ऑप्शंस में आपने सुना होगा कि पचास रुपए वाली कॉल या पचास रुपए वाली पुट 500 की हो गई, 100 वाली 500 की हो गई, 100 वाली 1000 की हो गई। तो ये कब होता है? जब मार्केट के अंदर एक मोमेंटम बिल्डअप होता है। तो आज की वीडियो के अंदर एक ऐसा price action आपके साथ इंट्रोड्यूस करने वाला हूं, जब भी वो आपको दिखाई देगा तो हाई प्रोबेबिलिटी रहेगी कि इसके नेक्स्ट जो भी मार्केट मूवमेंट देगी वो बहुत शार्प देगी और वहां पर आप छोटे स्टॉप लॉस लेकर के इस तरीके के मूवमेंट को कैप्चर कर सकते हैं। आपको कहने में सुनने में थोड़ा सा सिंपल लग रहा होगा, ऐसा लग रहा होगा, ऐसा नहीं होता, लेकिन मैं कुछ ऐसे एग्जाम्पल्स आपके साथ शेयर करने वाला हूं, आप उसको देख करके खुद यकीन करेंगे कि रियलिटी में ये price action बहुत काम का है और काफी बार आपको जैकपॉट ट्रेड दिला जाएगा। तो ज्यादा समय बर्बाद ना करते हुए इसको चार स्टेप में समझेंगे, बहुत सारी चीज समझाएंगे, सिर्फ टेक्निकल नहीं, कुछ पैटर्न्स भी हैं, सारे स्टेप बहुत इंपॉर्टेंट है, जरूर देखिएगा और अच्छे से समझने की हम पूरी तरीके से आ, कोशिश भी करेंगे कि आपको अच्छे से समझा सके और आप भी कोशिश करिएगा कि आप आराम से इसको बैठकर सुने और समझे कि क्या ये price action है। तो चलिए समझते हैं और शुरू करते हैं। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Trading Chanakya के यूट्यूब चैनल में। मेरा नाम है anmol mittal. बात कर लेते हैं Sideway's market की, जो है स्टेप नंबर वन। अब ये Sideway's market का क्या लॉजिक है? क्या हम Sideway's market का कोई ट्रेंड तो नहीं देख रहे कि ऊपर जाएगा तो बेच दो? नहीं, ये बिल्कुल हम ऐसा नहीं कर रहे। Sideway's market को हम कोई कैप्चर नहीं कर रहे, लेकिन Sideway's market की साइकोलॉजी समझने की कोशिश कर रहे, कर रहे हैं। देखिए मार्केट में क्या होता है, कई बार मार्केट एंटायर डे, पूरे दिन मार्केट ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे कुछ इस तरीके का रुझान दे करके बंद हो जाता है, ठीक है। ये बहुत बार हमें देखने को मिलता है कि मार्केट ने एंटायर ट्रेडिंग डे कुछ नहीं करा, पूरे दिन मार्केट ने कुछ नहीं करा। निफ्टी, बैंक निफ्टी, बहुत सारे स्टॉक्स, बहुत सारी जगह हम इस तरीके का एग्जांपल्स देखते हैं कि मार्केट एक सीमित दायरे के अंदर रुक करके बैठ गया। अगर मैं निफ्टी की हाल का अगर मैं कंडीशन देखूं, हाल में जो वॉलेटिलिटी है बैंक निफ्टी की वो लगभग 600 पॉइंट्स के आसपास है, 600 पॉइंट्स ऊपर नीचे कर देता है, ठीक है। लेकिन अगर इस तरीके की कंडीशन अगर बैंक निफ्टी में दिखाई देगी तो 600 की जगह मुश्किल से 200 या 300 पॉइंट्स ही रह जाएंगे। बात समझ रहे हैं? यानी जो अमूमन वो ऊपर नीचे का एक कैप्चर करता है बैंक निफ्टी, जो मूवमेंट देता है, उसकी आधी ही रह गई। तो अगर इस तरह का रुझान हमें देखने को मिलता है तो ये रुझान हमें क्या बता रहा है? ये रुझान हमें बता रहा है इनडिसीजन को। इनडिसीजन मतलब ना बायर्स को समझ में आ रहा है, ना बायर्स को समझ में आ रहा है कि मार्केट कहां जाएगी, ठीक है, और ना सेलर्स को समझ में आ रहा है मार्केट कहां जाएगी। दोनों अपना अपना काम कर रहे हैं और थक आकर के बैठ जाते हैं। यानी बायर्स यहां से ऊपर उठाने की कोशिश करता है, सेलर्स यहां से नीचे गिराने की कोशिश करता है, लेकिन दोनों में से किसी को क्लैरिटी नहीं है कि मार्केट एग्जैक्ट जाएगी कहां। तो दोनों वेट एंड वॉच पर है, कोई एक बड़ा बैट नहीं लगा रहा है। अगर किसी ने बड़ा बैट लगा दिया तो हो सकता है मार्केट निकल जाती ऊपर, या सेलर ने लगा दिया तो हो सकता है मार्केट तेजी से नीचे निकल जाती। लेकिन दोनों क्या कर रहे हैं, वेट एंड वॉच कर रहे हैं। थोड़ी थोड़ी कोशिशें हो रही है मार्केट के अंदर, लेकिन कोई बड़ी मूवमेंट मार्केट के अंदर नहीं देखने को मिल रही। जब भी मार्केट के अंदर इस तरीके का आपको सिनेरियो दिखाई देता है, एंटायर डे, पूरे दिन की बात कर रहा हूं, यानी सुबह से लेकर मार्केट को बंद होने दीजिए, पूरे दिन अगर मार्केट के अंदर एक चॉपीनेस नहीं है, चॉपीनेस रही है, तो नेक्स्ट ट्रेडिंग डे पर जो अगले दिन मार्केट ओपन होगी वहां पर आपको एक बड़ी मूवमेंट मिल सकती है। अब इसके कुछ एग्जांपल्स और इसके बारे में बहुत कुछ जानेंगे। सिर्फ इतना ही नहीं है कि ये वीडियो के बारे में सिर्फ एक छोटी सी चीज आपको बता रहा हूं, कुछ और इंटरनल चीजें आपके साथ शेयर करूंगा, कुछ और इंटरनल पैटर्न्स आपके साथ शेयर करूंगा, उसको भी ध्यान से देखिएगा, सुनिएगा, समझिएगा। अब बात कर लेते हैं दोस्तों स्टेप नंबर टू की। स्टेप नंबर टू है कि Action after sideway's market. भाई मार्केट ने एक साइडवेज दिया, उसके बाद नेक्स्ट ट्रेडिंग डे क्या हो सकता है, किस तरीके के रुझान हमें देखने को मिलेंगे, तो पहले स्क्रीन पे समझ लीजिए, फिर मैं आपको कुछ चार्ट्स दिखाऊंगा, चार्ट्स में आपको बेटर समझ में आएगा। देखिए मार्केट अगर एक दिन पूरा चौपी रही, ठीक है, एक रेंज में रही, कोई मूवमेंट मार्केट ने नहीं दी, तो ये था हमारा डे वन और नेक्स्ट डे यानी डे टू, ठीक है, यहां पर क्या हो सकता है। अब यहां पर ध्यान देने वाली बात यह है कि मार्केट दोनों तरफ पैनिक करने की कोशिश करेगा, लेकिन एक मूवमेंट बहुत स्ट्रॉन्ग आएगा, हाई प्रोबेबिलिटी रहेगी। कैसे? देखिए कई बार क्या करेगा मार्केट, इसको तोड़ने की कोशिश करेगा लेकिन तोड़ेगा नहीं, एक बार तोड़ेगा फिर वापस ट्रैप करेगा, तो यहां पर हो सकता है एक स्टॉप लॉस आपका लग जाए। फिर मार्केट हो सकता है नीचे आए, नीचे आने के बाद फिर वापस मार्केट यहां से नीचे जाने की कोशिश करे। अब हो सकता है कि आप यहां पर एक ट्रेड लें, मार्केट ने फिर आपको यहां पर ट्रैप कर दिया। हो सकता है कई बार होता है इस तरीके की ट्रेडिंग में कि एक दो बार स्टॉप लॉसेस लग जाते हैं, लेकिन अमूमन क्या होता है कि एक दो तीन स्टॉप लॉस के बाद मार्केट के अंदर एक शार्प मूवमेंट आ जाती है। तो अगर फिर आपको कहीं मौका मिल रहा है फिर आप ट्रेड ले सकते हैं, तो एक ऐसी बड़ी मूवमेंट भी आपको मिल सकती है और उसके बाद ऊपर से फिर वापस नीचे की तरफ भी एक बड़ी मूवमेंट मिल सकती है। यानी सेकंड डे पर आपको वेरियस अपॉर्चुनिटी मिलेगी और वहां पर बाइंग एंड सेलिंग की अपॉर्चुनिटी आपको मिल सकती है। और जो भी मूवमेंट इसके अंदर आएगी, हो सकता है कि शुरुआत में एक दो मूवमेंट छोटी आए, लेकिन कुछ मूवमेंट इसके अंदर ऐसी आएगी जो बहुत बड़ी आएगी और बहुत पैसा बनाकर देके जाएगी। तो ये इंपॉर्टेंस होती है डे टू की। इतना सिंपल नहीं है कि काफी लोग कहते हैं कि इसके ऊपर निकल जाए तो बाय कर लो, इसके नीचे निकल जाए तो सेल कर लो, एक रेंज ब्रेक हो गई है। हमेशा ऐसा नहीं होता, मार्केट बहुत बार ट्रैप कर जाता है, ऊपर जाता है वापस नीचे आ जाता है, नीचे आता है ऊपर चले जाता है। आपने खुद बहुत बार देखा होगा कि ट्रैप कर जाता है, इतना ईजिली पैसा नहीं पड़ता मार्केट के अंदर। मार्केट के अंदर देखिए होता क्या है, आपको ये पता है कि डे टू ट्रेंडिंग रहने वाला है, लेकिन हमें नहीं पता कि हमारा कौन सा ट्रेड ट्रेंडिंग रहेगा। तो आप क्या कर सकते हैं, इसमें छोटे स्टॉप लॉसेस ले सकते हैं।
छोटे स्टॉप लॉसेस लिए आपने, रीजनेबल भी होने चाहिए। छोटे का मतलब ये नहीं कि बहुत ही कुछ पॉइंट्स का ले लिया, बार बार हिट हो रहा है, ऐसे नहीं। रीजनेबल स्टॉप लॉस और टेक्निकल थोड़े स्ट्रांग होने चाहिए, रीजनेबल होने चाहिए। स्टॉप लॉस लिए, मार्केट ने वो आपके मुताबिक मूव करा तो ठीक है, नहीं करा तो स्टॉप लॉस लेकर के बाहर हो सकते हो, थोड़ा बहुत प्रॉफिट लेकर बाहर हो सकते हो, लेकिन उस दिन ध्यान जरूर रखिएगा क्योंकि एक बड़ा प्रॉफिट आ सकता है जो चार पांच गुना का आपको पैसा दे सकता है, तो उस पर आपको फोकस करना पड़ेगा। अब यहाँ पर मैं कुछ चार्ट्स दिखा देता हूँ जिससे आपको खुद समझ में आएगा कि किस तरीके से ये काम कर रहा है। देखिए कुछ एग्जांपल्स आपको इसी स्क्रीन के ऊपर दिखाई दे रहे हैं। ये मैंने वन डे का टाइम फ्रेम लगाया है, अभी मैं टाइम फ्रेम को छोटा करके भी दिखाऊंगा, लेकिन पहले एक बार वन डे के टाइम फ्रेम पर समझ लीजिए। अब यहाँ पर देखिए एक कैंडल आपको दिख रही है, ये वाली, ठीक है, एक छोटी स्मॉल कैंडल, और इस कैंडल ने मार्केट ने इसका लो तोड़ा और कितना जबरदस्त बैंक निफ्टी नीचे गया है। अगर आप पॉइंट्स के हिसाब से देख लेंगे तो एक हज़ार पॉइंट्स बैंक निफ्टी नीचे गया है, जो बहुत बड़ी मूवमेंट आपको दिखा रहा है। कितनी जबरदस्त मूवमेंट आई। इसी तरीके से अगर ये वाली कैंडल आप देखेंगे, इसमें देखिए अगले दिन मार्केट की मूवमेंट बैंक निफ्टी की ऊपर नीचे देखिए किस तरीके से मार्केट ने बिहेव करा। अब यहाँ पर देखिए एक छोटी कैंडल, थोड़ा मार्केट के अंदर मूवमेंट आया लेकिन बड़ा नहीं था। फिर यहाँ पर एक छोटी कैंडल, एक मूवमेंट था मार्केट के अंदर लेकिन बहुत बड़ा नहीं था। लेकिन इधर वाली कैंडल देखेंगे तो एक बड़ा मूवमेंट आपको यहाँ पर देखने को मिला। और यहाँ पर देखिए एक स्मॉल कैंडल, ये वाली देखिए स्मॉल कैंडल मार्केट के अंदर एक स्ट्रॉन्ग मूवमेंट। ये वाली कैंडल देखिए मार्केट के अंदर स्ट्रॉन्ग मूवमेंट ऊपर की तरफ। ये वाली कैंडल अगर आप देखेंगे तो मूवमेंट नहीं आया। तो इसकी भी एक्यूरेसी 60-70% है। जरूरी नहीं है कि ये कैंडल मिली अगले दिन हाई प्रोबेबिलिटी है मोमेंटम आएगा, लेकिन 10 बार अगर आप देखेंगे तो 10 में से 7 बार दिखेगा आपको मोमेंटम, 2-3 बार हो सकता है मोमेंटम ना दिखे। तो ये मत मानेगा कि 100% मोमेंटम आएगा ही आएगा। मार्केट के अंदर हर चीज प्रोबेबिलिटी पर काम करती है, तो प्रोबेबिलिटी पर जरूर आपको फोकस करना चाहिए। तो अगर आप इस तरीके के अगर आप देखेंगे स्मॉल कैंडल देखेंगे तो अमूमन क्या होता है कि जहां पर ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन हुआ वहां मार्केट डायरेक्शन ले लेती है, लेकिन हर बार ऐसा नहीं होता। तो इस चीज के ऊपर भी आपको फोकस करना चाहिए। अब एक काम करते हैं, टाइम फ्रेम को थोड़ा छोटा कर लेते हैं और छोटे टाइम फ्रेम के ऊपर मैं आपको दिखाता हूं कि किस तरीके से मोमेंटम दिखता है। तो मैं 15 मिनट का फिलहाल टाइम फ्रेम ले रहा हूं और आप यहां देखिएगा कि कहां पर मार्केट ने एक साइडवेज मूवमेंट दी और उसके नेक्स्ट डे मार्केट के अंदर क्या मूवमेंट देखने को मिली। तो अगर हम अभी देखें, दो दिन पहले का ही अगर देखें तो मार्केट पूरे एंटायर डे एक साइडवेज उसमें था। अगर मैं यहां पर देखूं, ये देखिए एंटायर डे मार्केट ने सिर्फ ये मूवमेंट दी थी बैंक निफ्टी ने पूरे दिन। अब अगले दिन मार्केट देखिए क्या ट्रेंडिंग था, किस तरीके से मार्केट ट्रेंडिंग था। जैसे जैसे मैंने बोला कि नीचे मार्केट खुला, उसके बाद ऊपर गया, फिर ऊपर से फिर वापस नीचे आने की कोशिश करी इसने, तो ये दो बार आप शायद ट्रैप हो जाते। ट्रैप होने के बाद फिर आप देखिए वापस यहाँ से नीचे आने की कोशिश करी और उसके बाद मार्केट के अंदर एक स्ट्रॉन्ग मूवमेंट आ गई। अब ये मूवमेंट इतनी बड़ी थी, ये जो स्ट्रॉन्ग मूवमेंट है क्योंकि एक्सपायरी का दिन था और इधर के लेवल पर यहाँ पर अगर आप मार्केट को देखें तो यहाँ पर जो एक्सपायरी थी मेरे ख्याल से बैंक निफ्टी का एट द मनी पर हंड्रेड रुपीज के आसपास का कॉन्ट्रैक्ट था जो पाँच सौ रुपये का हो गया था।
एक घंटे के अंदर, तो पांच गुना हो गया था। तो अगर ये पाँच सौ रुपये का भी रिस्क आप, ये आपने अगर पचास रुपये का भी रिस्क लिया होता, पचास रुपये का स्टॉप लॉस लगा लेते यहाँ पर, और यहाँ पर कुछ आपके ट्रेड जाते बीस तीस चालीस मान लेते हैं, यहाँ पूरे दिन आपने ट्रेडिंग करी, टू हंड्रेड रुपीज़ के आपके स्टॉप लॉसेस लग गए। और उसके बाद अगर आप देखें एक ट्रेड मिल गया जिसमें आपको पाँच सौ पॉइंट्स मिल गए, तो आपका सारा लॉस कवर हो गया, प्रॉफिट आ गया। तो यही होता है trending market में, कुछ छोटे छोटे स्टॉप लॉसेस लग जाते हैं, लेकिन जब एक बड़ा ट्रेड आता है थोड़ा सा होल्ड करिए और उसमें बड़ा पैसा कमाने की कोशिश करिए। और ये ज़रूरी नहीं है कि 500 पॉइंट्स ही आपको मिलते हैं, आ, कई लोग 400 पॉइंट्स में निकाल देते हैं, कई लोग 300 पॉइंट्स में भी निकाल देते हैं, तब भी आप ऑल ओवर 100 पॉइंट्स के प्रॉफिट में तो होते ही, कोई पूरा कैप्चर तो नहीं कर पाते हैं कई बार। तो ये चीज़ यहाँ पर ज़रूर काम करती है। और कुछ एग्जाम्पल्स मैं दिखाऊंगा जब मार्केट साइडवेज थी। अब यहां पर देखिएगा, यहां पर मार्केट सिर्फ इतनी रेंज के अंदर पूरे दिन काम करके गई, इतनी रेंज में कोई मार्केट ने ट्रेंड ही नहीं दिया पूरा दिन, सिर्फ इतने मूवमेंट के अंदर मार्केट काम कर रही थी। और ये मेरे ख्याल से 300 पॉइंट्स की मूवमेंट थी मुश्किल से। अब उसके बाद अगर आप देखेंगे नेक्स्ट ट्रेडिंग डे मार्केट यहाँ खुला, थोड़ा सा मार्केट साइडवेज करा, उसके बाद देखिए बहुत जबरदस्त ट्रेंडिंग गया। यहाँ trending market में पैसा बनाना आसान था, बन जाता। तो यही चीज है और इन्हीं चीज के ऊपर आपको फोकस करना है। और देख लेते हैं कुछ ऐसे चार्ट्स देख लेते हैं जब मार्केट ने कोई मूवमेंट ना दी हो और उस मूवमेंट के बाद आप देखेंगे मार्केट के अंदर एक अच्छा रुझान देखने को मिलता है। अब यहाँ पर देखिए एक और मुझे बढ़िया एग्जाम्पल दिखा है। अब यहाँ देखिए पूरे एंटायर डे मार्केट ने कोई मूवमेंट नहीं दी, ये देखिए एंटायर डे मार्केट के अंदर कोई मूवमेंट नहीं थी। नेक्स्ट ट्रेडिंग डे पे देखिए मार्केट ऊपर खुला, नीचे गया और बहुत नीचे गया। आप देख रहे हैं कि किस तरीके से मार्केट बिहेव कर रही है। यानी इस दिन पूरे दिन जब मार्केट के अंदर कोई मूवमेंट नहीं आया, यानी मार्केट अनडिसाइडेड थी या बायर सेलर इंटरेस्टेड नहीं थे, कुछ भी रीजन हो सकता है। तो ये जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो नेक्स्ट ट्रेडिंग डे पे जरूर इंपैक्ट डालता है, क्योंकि आज मार्केट ट्रेंडिंग नहीं थी तो सब ये सोच रहे हैं कि अगले दिन मार्केट ट्रेंडिंग होगी, और जिस तरह भी रुझान एक बार पकड़ लिया तो वो बहुत तेजी से जाता है और यहाँ बड़ा पैसा बनता है। तो जो आप ऑप्शंस में कहते हैं ना कि चार गुना पांच गुना, वो पैसा यहाँ बनता है इस मार्केट में, इस कंडीशन में मार्केट में बनता है, इधर नहीं बन पाएगा। आप इधर सोचेंगे इधर नहीं बनेगा, इधर जरूर बन सकता है। तो यहाँ पर आपको वेरियस ऐसे पैटर्न्स मिल जाएंगे, वेरियस ऐसी कंडीशंस मिल जाएंगी मार्केट की जिसमें मार्केट बहुत ट्रेंडिंग होगा। देखिए एक और यहाँ पर मिल गया जिसके अंदर मार्केट ने पूरा दिन कुछ नहीं करा, ये देखिए ये है पूरे दिन का रुझान। और अगले दिन का देख लीजिए, मैंने कितने सारे एग्जाम्पल आपको कॉन्टिन्यूसली दिखाए हैं और सारे देखिए कितने जबरदस्त काम कर रहे हैं। इस तरीके से मार्केट गिर गई। और देख लेते हैं कुछ एग्जाम्पल्स।
मार्केट के अंदर एक सीमित दायरे में काम। अब यहाँ पर देखिए एक सीमित दायरे में यहाँ पर काम हुआ था, अगले दिन मार्केट हालांकि थोड़ा ट्रेंडिंग गया है लेकिन बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग ट्रेंडिंग में नहीं है, थोड़ा ट्रेंडिंग में गया है लेकिन गया है। लेकिन कई बार आपको इस तरीके के ट्रेड्स भी मिलेंगे जब मार्केट के अंदर बहुत ज़्यादा ट्रेंड वाली मूवमेंट नहीं आती। अब यहाँ पर देखिए एक ये सीमित दायरे में ये वाला भी काम था और अगले दिन भी सीमित दायरे में रहा। तो बहुत बार आपको ऐसी कंडीशंस भी मार्केट में मिलेगी कि दो दिन मार्केट सीमित दायरे में था और यहाँ के बाद देखिए जब अगले दिन मार्केट खुला तो ट्रेंडिंग में था। ये देखिए ये मार्केट सीमित दायरे में था, एक दिन पहले भी सीमित दायरे में था, साइडवेज था, अगले दिन मार्केट ट्रेंडिंग में चला गया, राइट। यहाँ बढ़िया पैसा बन जाता, बड़ा पैसा बन जाता। बात समझ रहे हैं आपकी किस तरीके से मार्केट के अंदर काम होता है। इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना चाहिए और ये बहुत ज़बरदस्त काम करता है। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स थे जो मैंने आपको दिए। अब नेक्स्ट स्टेप में और चीज़ें जानेंगे और इसको फाइंड करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे। वेरियस ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटीज आपको मिल सकती है, कैसे कैसे मिल सकती है, कैसे कैसे थोड़ा इंडिकेट आप कर सकते हैं, जरा उसके बारे में और समझते हैं। अब दोस्तों हमें ये तो समझ में आ गया कि Sideway's market है, चौपी मार्केट है, उसके बाद नेक्स्ट ट्रेडिंग डे पे एक मार्केट के अंदर मूवमेंट आ सकती है, स्ट्रॉन्ग मूवमेंट आ सकती है। लेकिन अब एक कंफ्यूजन पैदा होती है। कंफ्यूजन क्या पैदा होती है कि हम ये कैसे जज करेंगे कि हमें बाय करना है या सेल करना है, क्योंकि ब्रेकआउट्स और ब्रेकडाउन्स तो काम कर रहे हैं लेकिन ये हर बार काम नहीं कर रहे। कई बार मार्केट ऊपर जाके वहां से नीचे आ रहा है, कभी नीचे से ऊपर आ रहा है। तो यहाँ पर देखिए ये पता लगाना कई बार थोड़ा सा मुश्किल होता है। तो एक चीज़ है जो आपके लिए काम कर सकती है, जो है डब्ल्यू Pattern या एम Pattern, जिसको हम कई बार एबीसी Pattern भी बोल देते हैं, आप उसको जरा देख सकते हैं। और ये भी कह सकते हैं स्विंग्स ब्रेक कर रहे हो। तो आप क्या करिएगा कि फाइव मिनट का टाइम फ्रेम लगाइएगा चार्ट के ऊपर, कोई भी स्टॉक हो, बैंक निफ्टी हो, निफ्टी हो, वहां पर आप इसको कैप्चर करके देखिएगा। आपको क्या करना है, देखिए मार्केट मान लेते हैं ये डे वन पर मार्केट साइडवेज रही, ठीक है, मार्केट डे वन पे साइडवेज है, ठीक है। अब आपको नेक्स्ट डे पे क्या ध्यान देना है कि मार्केट इसके ऊपर या इसके नीचे क्या कर रही है। फॉर एग्जाम्पल मार्केट यहां से खुली, ठीक है, यहां से खुलने के बाद सीधा ऊपर चलेगी, तो एकदम आप ये जज मत करिएगा कि एकदम शार्पली अगर ऊपर जा रही है तो कुछ गड़बड़ है, लेकिन अगर ये धीरे धीरे ऊपर जा रही है, अगर ये स्लोली जा रही है तो ठीक है, तो ठीक है, यह हो सकता है कि पूरे दिन ऊपर चली जाए। लेकिन अगर ये शार्पली एकदम ऊपर चली गई है तो थोड़ा सा वेट करिए। और अगर आपको स्विंग्स ब्रेक होते हुए दिखाई दे रहे हैं कुछ इस तरीके से, जिसको हम एम Pattern भी कहते हैं, कुछ लोग इसको एबीसी Pattern भी कहते हैं और कुछ लोग इसको स्विंग्स कन्वर्ट भी कहते हैं कि स्विंग्स रिवर्स हो गए। तो अगर स्विंग्स रिवर्स हो गए हैं, स्विंग्स नीचे बनने शुरू हो गए, तो यहाँ पर आपको शॉर्ट का ट्रेड डाल देना चाहिए। यहाँ पर एक अपॉर्चुनिटी मिलती है कि शॉर्ट डालेंगे तो अब यहाँ से मार्केट स्ट्रांगली नीचे गिर सकता है। और ठीक अगर इसका हम अपोजिट करें तो कुछ ऐसा भी हो सकता है कि अगर डब्ल्यू Pattern आपको मिल रहा है, स्विंग्स यहाँ पर ऊपर की तरफ बनने शुरू हो गए हैं, फिर आप यहाँ पर बाइंग अपॉर्चुनिटी भी ढूंढ सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से एक Pattern है जिसको आप ध्यान में रखेंगे तो आपको एक बेटर डायरेक्शन पता लग सकती है। इसका कुछ एग्जाम्पल मैं आपको स्क्रीन के ऊपर भी दिखा देता हूँ। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों एक एग्जांपल दिख रहा है जिसमें मार्केट साइडवेज था और नेक्स्ट ट्रेडिंग डे पे मार्केट देखिए किस रफ्तार से नीचे गया है। अगर आप पैटर्न्स को थोड़ा सा ध्यान रखेंगे तो क्या हुआ, यहाँ पर मार्केट खुली, ऊपर गया, नीचे गया, फिर एक हाई मारा, फिर यहाँ पर देखिए नीचे आ गया। क्या ये एम Pattern टाइप का दिखाई दे रहा है? जी हाँ दिखाई दे रहा है। क्या ये रिवर्स होता हुआ दिखाई दे रहा है? स्विंग्स नीचे बनते हुए दिखाई दे रहे हैं? जी दे रहे हैं। उसके बाद यहाँ कोई ट्रेड ले सकते हैं? जी हाँ, यहाँ शॉर्ट का ट्रेड बनता है और यहाँ पर आपको डायरेक्शन पता लग जाती है। तो ये हो गया ना बढ़िया Price Action. क्या आपने स्विंग्स देख लिया कि स्विंग्स वीक हो रहे हैं? हो सकता है मार्केट के अंदर एक मूवमेंट स्ट्रांगली नीचे की तरफ आ जाए, लेकिन कई बार हो सकता है मार्केट यहां से वापस रिवर्स करे और ऊपर की तरफ मूवमेंट दे दे। तो वापस अगर डब्ल्यू टाइप का Pattern बन रहा है, एग्जैक्ट हो नहीं सकता कि एग्जैक्ट ये नहीं हो सकता कि दोनों पॉइंट बिल्कुल एक जगह बने, थोड़े बहुत ऊपर नीचे बनते हैं। स्विंग्स देखिए, स्विंग्स अगर रिवर्स हो रहे हैं तो ये वापस ऊपर की तरफ भी दे सकता है, लेकिन फिलहाल मार्केट के अंदर जो मूवमेंट थी इतनी स्ट्रांग थी कि कॉन्टिन्यूसली मार्केट नीचे ही चला गया, राइट। मैंने यहाँ पर पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम लगाया हुआ है, आप पांच मिनट के टाइम फ्रेम पे भी इसको कैप्चर कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। पांच मिनट में थोड़ा सा जल्दी आपको क्लैरिफिकेशन मिल जाती है। ठीक इसी तरीके से यहाँ देखिए, यहाँ भी मार्केट साइडवेज था, मार्केट के अंदर कोई मूवमेंट नहीं थी। ये देखिए साइडवेज, कोई मार्केट के अंदर मूवमेंट नहीं है। उसके बाद देखिए स्विंग्स पे ध्यान दीजिए, एक तो बहुत शार्पली नहीं गिरे, ठीक है। उसके बाद देखिए धीरे धीरे ये यहाँ गया और स्विंग्स नीचे बनने शुरू हो गए। जब स्विंग्स नीचे बन रहे हैं तो आप यहाँ पर शॉर्ट का ट्रेड डाल सकते हैं। हो सकता है नीचे जाने के बाद रिवर्स कर जाता, लेकिन ये कॉन्टिन्यूसली ही नीचे गिर गया, कोई इसके अंदर बाइंग दिखी नहीं पूरे दिन, एंटायर डे मार्केट नीचे गिर गया, बढ़िया पैसा बनता। यहाँ पर जैकपॉट वाला पैसा आपको देखने को मिलता है। और एग्जाम्पल ले लेते हैं कि मार्केट साइडवेज हो फिर मूवमेंट आए। अब ये वाला देखिए मूवमेंट, मार्केट यहाँ पर देखिए साइडवेज है, ठीक है, साइडवेज है। उसके बाद देखिए स्विंग्स कैसे बन रहे हैं, स्विंग्स पे ध्यान दीजिए। अब ये देखिए स्विंग्स, ये बन गया, डब्ल्यू Pattern बन गया और देखिए मार्केट ऊपर। हालांकि ये बहुत बड़ा पैसा तो नहीं बना, बहुत बड़ी मूवमेंट तो नहीं आई, लेकिन एक मूवमेंट आई थी, पैसा बन गया था, राइट। तो यहाँ पर M pattern, W pattern, swings जो रिवर्स हो रहे हैं उन पे जरूर ध्यान दीजिए, आपका बड़ा पैसा बनाने में काफी हेल्प करेंगे। अब यहाँ पर देखिए क्या हुआ, देखिए कंसोलिडेशन था, साइडवेज था, मार्केट शार्पली ऊपर गया, फिर नीचे गया, फिर ऊपर गया। हो सकता है आप यहां पर कहीं बाइंग कर लेते, हो सकता है आप यहां पर बाइंग कर लेते, आपको लगता है कि मार्केट स्ट्रांगली ऊपर गया, लेकिन अगर आप देखेंगे कुछ देर बाद मार्केट के स्विंग्स नीचे बनने शुरू हो गए। तो यहां पर आपको अलर्ट हो जाना था और आपको ये बाइंग वाला ट्रेड काट करके शॉर्ट वाले में कन्वर्ट होना था। यहाँ कहीं भी अगर आप कन्वर्ट हो जाते, जरूरी नहीं कि एग्जैक्ट इसी पॉइंट पे कन्वर्ट होंगे, यहाँ कहीं भी कन्वर्ट हो जाते, यहाँ पर आपको दो तीन गुना होता पैसा ऑप्शन का।
आप पुट बाय करते दो तीन गुना हो जाता। तो ये इंपॉर्टेंट पार्ट था मार्केट का। तो ये था दोस्तों इंपॉर्टेंस कि आपने मूवमेंट भी कैप्चर करी, प्लस आपने डायरेक्शन भी कैप्चर करी, ये सारे काम हो रहे हैं Price Action से। अब बात कर लेते हैं हम स्टेप नंबर फोर की कि स्टेप नंबर फोर में ऐसा क्या खास है कि इसको देखना जरूरी है। तीन तो देख लिए, सब कुछ समझ में आ गया। अब खास बात अब आपको पता लगेगी स्टेप नंबर फोर में, जरा उसको समझते हैं। दोस्तों बात कर लेते हैं स्टेप नंबर फोर, जिसमें हमने बात करी कि ब्रेक डाउन बेनिफिट, या आप इसको ये समझिए कि मार्केट का गिरावट का बेनिफिट, मार्केट जब गिर रही है तो उसका एक बेनिफिट ऑप्शंस के अंदर उठाने का क्या है। देखिए आपने देखा होगा मार्केट जब ऊपर जाती है तो स्लोली जाती है, ठीक है ना, स्लोली ऊपर जाती है, धीरे धीरे बाइंग आएंगी, धीरे धीरे ऊपर जाएगी। बहुत रेयर चांस होता है कोई एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कोई न्यूज़ है कि एकदम ही शार्पली चला गया, बहुत कम एग्जाम्पल देखने को मिलती है। लेकिन अमूमन क्या होता है कि मार्केट जब बढ़ रहा होता है तो स्लोली बढ़ रहा होता है, और जब गिर रहा होता है तो कुछ इस तरीके से गिर रहा होता है, ठीक है। ये हमने निफ्टी के अंदर भी देखा, हमने बैंक निफ्टी में भी देखा, ये हमने स्टॉक्स में भी देखा, हर जगह यही होता है। रीजन क्या है? रीजन सिर्फ यह है फियर। यहाँ पर होता है डर और यहाँ पर डर नहीं होता है। यहाँ पर जब डर होता है, जिन्होंने भी यहाँ खरीदा होता है वो तो बेचते ही बेचते हैं, जिन्होंने नहीं भी खरीदा होता वो भी बेचते हैं। मतलब हर तरफ मार्केट का एक सेंटिमेंट बहुत ही खराब बन रहा होता है। कई लोगों को देखो क्या चलती है, यहाँ पर देखिए होता क्या है, जब मार्केट यहाँ पर बुलिश है, ठीक है, यहाँ लोग धीरे धीरे खरीद रहे, धीरे धीरे प्रॉफिट में आ रहे हैं, मार्केट सडनली नीचे गिरना शुरू हुआ तो यहाँ पर डबल प्रेशर आता है। डबल प्रेशर क्यों आता है, जरा साइकोलॉजी को समझिएगा। जिन्होंने यहाँ खरीदा है अब उनको क्या है, बेचने की जल्दी है। क्यों? क्योंकि हमारा जो प्रॉफिट है वो ना चले जाए। तो पहले तो जिन्होंने यहाँ खरीदा है उनको बेचने की जल्दी हो गई, एक डर पैदा हो गया कि भाई जो हमारा प्रॉफिट है वो ना चले जाए। दूसरा, यहाँ पर वो लोग एक्टिव हो गए जो शॉर्ट का सौदा डाल रहे हैं, यानी नई पोजीशन क्रिएट कर रहे हैं। तो यहाँ पर डबल मार पड़ती है। डबल मार इसलिए ही पड़ती है क्योंकि एक तो ये प्रॉफिट बुकिंग पर आ गए, दूसरा नए लोग एंटर हो गए हैं जो शॉर्ट कर रहे हैं, जिनको मार्केट नीचे गिरेगी तो उनको बेनिफिट आएगा, तो उनको प्रॉफिट आएगा। तो यहाँ पर डबल मार पड़ती है। तीसरा, यहाँ पर फेयर तो काम करता ही है, डर एक सबसे बड़ा रीजन है और डर की वजह से ही मार्केट एकदम शार्पली नीचे आती है और नुकसान होता है जिन्होंने बाइंग करी होती है। तो क्या हम इसका बेनिफिट उठा सकते हैं? जी हाँ, मार्केट के अंदर आप देखिएगा कि अगर आपको इस मोमेंट वाले डे पर आपको पता लग गया कि एक दिन मार्केट साइडवेज था, अगले दिन मार्केट ट्रेंडिंग होने वाला है, अगर आपको कहीं भी शॉर्ट का ट्रेड अगर मिल रहा है ना, उस अपॉर्चुनिटी को मत खोइएगा, क्योंकि वहां पर आपको बहुत तेज मूवमेंट मिल सकती है, बहुत तेज आपका पैसा दो गुना तीन गुना हो सकता है। दो गुना तीन गुना की मैं क्या बात कर रहा हूं, जितने का आपने ट्रेड लिया है। मैं ये नहीं कह रहा कि आपके पास एक लाख है अकाउंट के अंदर, आपने एक लाख ऑप्शन में लगा दिए, तीन लाख आपने एक दिन में कर लिए, ऐसा करेंगे तो एक लाख जीरो भी हो जाएंगे एक दिन। आप <clears throat> मेरा कहने का दोस्तों सिर्फ मतलब यही है कि अगर एक लाख आपके अकाउंट में है, आपने पाँच हज़ार रुपये का कोई ऑप्शन खरीदा हुआ है तो वो पाँच हज़ार का ऑप्शन दस हज़ार रुपये का, बीस हज़ार रुपये का हो सकता है। तो इस रफ्तार में पैसा बढ़ता है, सारा पैसा एकदम नहीं लगाना होता। ये मनी मैनेजमेंट बड़ा ज़रूरी है मार्केट के अंदर। कुछ एग्जाम्पल्स मैं आपको दिखा देता हूँ चार्ट्स के ऊपर, देखिएगा आप खुद समझ जाएंगे। अभी हमने एक एग्जाम्पल की बात करी थी, ये वाला एग्जाम्पल जिसमें मार्केट साइडवेज था, नेक्स्ट डे मार्केट ट्रेंडिंग में था। तो अगर आप देखें मार्केट यहां से लेकर, देखिए इस पॉइंट से लेकर इस पॉइंट तक मार्केट ऊपर गया था, ठीक है। तो ये देखिए कितना टाइम लगाया इसने, यहां से लेकर यहां तक जाने में कितना टाइम लगाया, ऑलमोस्ट पूरा दिन लगा दिया इसने। सुबह नौ बजे मार्केट खुली, साढ़े बारह बज गए, साढ़े बारह बजे तक भी, एक बजे तक भी, यहाँ पर देखिए एक बज गया था अप्रॉक्स, ठीक है ना, आ, एक बजे तक भी मार्केट के अंदर ये मूवमेंट थी, सिर्फ इतने इतना मार्केट मूव करा था और उसके एक डेढ़ घंटे के अंदर मार्केट इस रफ्तार से नीचे गिर गया था। तो बात समझ रहे हैं, यहाँ पर देखिए दो बेनिफिट होते हैं। अगर आपने यहाँ पर पुट बाय कर लिया ऑप्शंस के अंदर, ठीक है, पुट बाय कर लिया, आपको मार्केट नीचे गिरेगा तो बेनिफिट देगा। साथ ही साथ जो पुट के जो वॉलेटिलिटी होती है, जो मार्केट की वॉलेटिलिटी होती है, उसकी वजह से पुट के प्राइजेस भी बढ़ जाते हैं और इंक्रीज हो जाते हैं, तो डबल बेनिफिट मिलता है। एक्सपायरी वाला दिन था, हालांकि क्या ही फर्क पड़ जाएगा, लेकिन इंस्टेंट ही वो आप अगर आपने एट द मनी लिया था तो वो in the money in the money होते होते बहुत जबरदस्त आपको पैसा देता। तो मैंने यहां पर देखा था कि जो सौ रुपए वाला, जो हंड्रेड रुपीज वाला एट द मनी का बैंक निफ्टी का पुट था, वो चार सौ पाँच सौ रुपए तक के हो गए, चार या पांच गुना हो गए थे एक घंटे के अंदर, एक डेढ़ घंटे के अंदर। तो इस रफ्तार से आपको पैसा मिलता है, जबकि यहां से लेकर यहां तक वाला नहीं हुआ चार पांच गुना, क्यों? इतनी रफ्तार से भागा ही नहीं और भागता ही नहीं, क्योंकि जो मार्केट के अंदर फियर होता है वो बहुत ही स्ट्रीम होता है और उसका हमेशा बेनिफिट ट्रेडिंग में उठाना चाहिए। अब यहाँ पर देखिए हमें एक बाय का ट्रेड मिला था, अभी हमने यहाँ कैप्चर करा था। तो ये जो बाय वाला ट्रेड था जो हमने यहाँ कैप्चर करा था, क्योंकि एक दिन पहले मार्केट थोड़ा साइडवेज था। अब इस ट्रेड में अगर आप देखेंगे मार्केट के अंदर मूवमेंट क्या थी, बहुत थोड़ी सी मूवमेंट है। यहाँ क्या चार या पांच गुना पैसा हुआ? नहीं हुआ, क्योंकि मार्केट भागता है तो धीरे भागता है, जब गिरता है तो तेजी से गिरता है। तो जितने भी शॉर्ट वाले ट्रेड है वो आपको एक्सट्रीमली डाउन, मतलब स्ट्रांगली डाउन होते हुए दिखेंगे। अब यहाँ पर देखिए कुछ अलग ही हुआ है, मार्केट गिरा भी तेजी से है, बढ़ा भी तेजी से है। ये बहुत रेयर देखने को मिलता है, हर बार देखने को नहीं मिलता, लेकिन आप अमूमन देखेंगे जब मार्केट गिरता है तो बहुत स्ट्रांगली नीचे गिरता है, बहुत कम समय में गिरता है। यहाँ पर देखिए कितने कम समय में कितना नीचे चला गया मार्केट, लेकिन इतने ही कम समय में ऊपर बढ़ने में काफी तकलीफ होती है मार्केट को। देखिए कितना स्ट्रांगली बुलिश मार्केट था, लेकिन फिर भी बहुत धीरे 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 करके ऊपर गया। तो इसलिए Down market का जरूर बेनिफिट उठाए, शॉर्ट ट्रेड का जरूर बेनिफिट उठाए। शॉर्ट ट्रेड का मतलब ये नहीं है कि ऑप्शन को शॉर्ट करना है, ऑप्शन को शॉर्ट करना कर सकते हैं, लेकिन प्रीमियम ज़्यादा लगता है और उसको हैंडल करना थोड़ा सा अलग काम है, ऑप्शंस बाइंग को हैंडल करना एक अलग काम है। तो दोनों की प्रैक्टिसिंग बड़ी ज़रूरी है। तो उम्मीद करते हैं price action आपको पसंद आया होगा, वीडियो आपके काम आएगी intraday trading के अंदर। इसको ऑब्जर्व करिएगा, देखिएगा कि क्या रियलिटी में जो price action मैंने आपके साथ शेयर करे हैं कि ये काम करते हैं नहीं करते। तो देखिएगा बैंक निफ्टी के अंदर कोई दिन ऐसा हो जो मार्केट थोड़ा साइडवेज निकल जाए, अगले दिन देखिएगा आपको सेवेंटी एटी परसेंट चांसेस रहेंगे कि मार्केट उस दिन बड़ी मूवमेंट देगा। तो चलिए यही था आज की वीडियो के अंदर, उम्मीद करता हूं आपको पसंद आया होगा। जल्दी मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, God bless you, bye bye दोस्तों।